रांची टेस्ट के तीसरे दिन भारतिक अपतान रोहिश शर्मा अपने साथी खिलाडी सरफरास खान से नाराज हो गए नाराज की की वजब बनती भी थी क्योंकि सरफरास बिना हेलमेट पहने एक क्लोस इन पोजीशन पर फिल्डिंग करने के लिए खड़े हो गए और इधर रोहिश से फटकार खाने के बाद उन्होंने हेलमेट पहन कर फिल्डिंग शुरू कर दी इस वाकियो को लेकर अब दिल्ली पॉलिस ने भी खास ट्वीट किया है दिल्ली पॉलिस ने इस वाकिय का वीडियो शेयर करते हुए लिखा टू विलर पर हीरो नहीं बनने का हमेश्चा हेलमेट पहनने का ये वाकिया इंग्लेंड की दूसरी पारी के 47 ते ओवर में हुआ है तब कुल्दीप यादब बॉलिंग कर रहे थे रोहिट ने सरफरास को मिज़ॉफ रिजन से सिली मिज़ॉफ पर फिल्डिंग के लिए बुलाया रोहिट के कहने पर सरफरास बिना हेलमेट पहने सिली मिज़ॉफ पर खड़े हो गए सरफरास ने अपने कप्तान को समझाने की कोशिश भी की जिस पर रोहिट ने उनी फटकाल लगाते हुए कहा वेट रिहरो ने बनने का होगी दिल्मenden कि फिल्मे compromise